प्रभातखबर.com दिश्वास वही रवतार नई उपवास में ही रहती हैं मन और तन की शुद्धता के लिए ऐसा किया जाता है जब खरना का प्रसाद बनता है तो तमाम लोग शान्त होते हैं इस दौरान किसी भी तरह की आवास की मना ही होती है यदि शोर हुआ तो इसे अशुद्धता माना जाता है चट पर्व मुख्य रूप से सूरे देवता की आराधना करने का पर्व है सूरज को धन्यवाद किया जाता है क्यूंकि प्रकाश इस धर्ती में जीवन की मुख्य धूरी है बीस नवंबर की शाम को सूरज को पहला अर्ग डाला जाएगा दूपते हुए सूरे को अर्ग डालने का सबसे सही वक्त शाम पांच बच कर 25 मिनट पर है यही अर्ग डालने का सबसे शुब मूरत है धार्मिक मानेता के मुताबिक छटी माता सूरे देवता की बहन है कहा जाता है कि सूरे की उपासना करने से छटी मैया खुश होती है और सुक शान्ती के साथ साथ संपनिता प्रदान करती है चट पर्व कार्तिक शुक्ल सश्टी को मनाया जाता है। माना जाता है कि चट पर्व करने से मन्चाही मुराद पूरी होती है। चट पूजा करने से निसंतान दंपतियों को संतान सुख की प्राप्ति होती है। चटी मईया संतान की रक्षा करती है और उनके जीवन को खुश हाल रखती हैं चट पूजा करने से सैंक्रों यग्यों के फल की प्राप्ति होती है परिवार में सुख सम्रिधी के प्राप्ति के लिए भी चटी मईया का व्रत किया जाता है चटी मईया की पूजा से भी सभी म कामनाई पूर होती है चटपर्व के दौरान फलों का भी विशेश महत्व है इन में संत्रा अनानास गन्ना सुथनी केला अम्रूद सरीफा नारियल भी शामिल है इनके अलावा साथी के चावल का चूड़ा ठेकवा दूद शहत तिल और अन्य द्रव्य भी शामिल किये जाते हैं इनसे डूपते हुए सूरे को अर्ग दिया जाता है इस रिपोर्ट में फिलहार इतना ही जारकंड अब्भिहार सहिद देश-दुनिया की बड़ी खबरों के लिए देखते रहे प्रभात खबर प्रभात खबर.com विश्वास वही रवतार नहीं